फ्रेंड्स, आज बाजार ने बाउंस बैक दे दिया। लगातार गिरावट के बाद में करेक्शन के दौर में से सेंसेक्स ने आज थोड़ी सी हमें हल्की सी राहत दी। अगर एक तरह से देखें तो बहुत बड़ा करेक्शन भी हो चुका है। ऊपरी लेवल से करीब 10,000 पॉइंट की बड़ी गिरावट सेंसेक्स में हो चुकी है और फिर काफ़ी अच्छी हमें रिकवरी देखने को मिली। और क्या ये जो रिकवरी है ये परमानेंट है या फिर टेम्पररी है, क्या फिर से बड़ी गिरावट होने वाली है, उसको देखेंगे इस वीडियो के माध्यम से। दूसरी तरफ आज jp power ने भी कमाल कर दिया। jaiprakash power ventures के शेयर में हमें अपर सर्किट देखने को मिला और इसके पीछे वजह ऑलरेडी हमने पिछले वीडियो में डिस्कस की थी। कंपनी को रेटिंग मजबूत मिली है, यानी जो पिछली रेटिंग थी उससे भी मजबूत रेटिंग हो चुकी है, यानी एक तरह से रेटिंग एजेंसी अब विश्वास करिए jp power पे। दूसरी तरफ बहुत सारे लोग अफवाह फैला रहे कि jp power तो बंद हो जाएगा, यानी लगातार जिस तरह से मिसगाइड किया जा रहा है लोगों को कि jp power में बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम चल रही है, तो ऐसी कोई बात नहीं है। jp power को जिस तरह से रेटिंग अपग्रेड करके मिले उससे तो एक बात समझ में आती है कि jp power का काम पटरी पे है और जिस तरह से इन्होंने रिजल्ट भी पेश किया इस बार बहुत ही बेहतरीन है। तो क्या इस समय हमें jp power में निवेश करना चाहिए या फिर अभी वेट करना चाहिए? फ्रेंड्स, वैसे तो बाजार में बहुत सारे निगेटिव रीजन है जो अभी भी बने हुए हैं, जैसे कि इलेक्शन के बाद जो अभी रिजल्ट डिक्लेयर होने वाला दस तारीख को, उसके बाद हो सकता है कि पेट्रोल और डीजल की प्राइस में बहुत ज़्यादा बढ़त होती हुई दिखाई दे और इसके पीछे सबसे बड़ी वजह है कि क्रूड ऑयल की प्राइस बहुत हाई हो चुकी है और ऐसे में इसका इफेक्ट तो हमें देखने को मिलेगा ही। अभी पेट्रोल कंपनी और डीजल कंपनियों को करीब पाँच से छः रुपये प्रति लीटर लॉस हो रहा है, तो ऐसे में वो सारा का सारा बर्डन हमारे पे आने वाला है। दूसरी तरफ हमारा जो रुपी है वो डॉलर के सामने बहुत ज़्यादा वीक हो रहा है, गोल्ड की प्राइस लगातार नई हाई बना रही है, तो ऐसे में मार्केट का निवेश गोल्ड की तरफ जा सकता है। तो ये बहुत सारी बातें जिसकी वजह से हमें लगता है कि थोड़ा थोड़ा करके ही निवेश करना चाहिए, लेकिन ऐसे स्टॉक में दाव लगाना चाहिए जो आगे जाके मल्टी बैगर बने, तो jp power उसमें आता है। तो सारी बातों को हम डिस्कस करेंगे। बहुत बड़ी बड़ी खरीदारी भी हो रही है jp power में और इसी वजह से आज अपर सर्किट लगा, तो इन सारी बातों को डिस्कस करेंगे। लेकिन फ्रेंड उससे पहले अगर आप पहली बार हमारे चैनल पर आए तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, एक बेल आइकॉन दबा दीजिए ताकि जब भी नया वीडियो बने पहला नोटिफिकेशन आपको मिले। वीडियो पसंद आए तो लाइक शेयर जरूर कीजिए। चलो फ्रेंड वीडियो स्टार्ट करते हैं। मैं हूं आपका दोस्त एस बी दवे और हमारे अपने चैनल Online kamai में आपका बहुत बहुत स्वागत है। फ्रेंड्स सबसे पहले हम बीएसई सेंसेक्स की बात करेंगे। तो आज शुरुआत हुई थी 52,430 पर, यानी काफ़ी नीचे। फिर इसने लो बनाया 52,260 का, यानी आप देख लो तो ऊपरी स्तर से करीब 10,000 पॉइंट की गिरावट हो चुकी थी सेंसेक्स में। लेकिन उसके बाद में अच्छी खासी खरीदारी शुरू हुई और इसका हाई बना 53,484 का और अंत में जो क्लोजिंग है वो 53,424 पर है। इसका मतलब ये हुआ कि जो क्लोजिंग हुई वो ऊपर की तरफ है। ये एक पॉजिटिव सिग्नल है स्टॉक सब स्टॉक के लिए। फिलहाल 581 वन पॉइंट की तेजी देखने को मिली, 1.10% सेंसेक्स में हमें सुधार होता हुआ दिखाई दिया। निफ्टी एनर्जी की भी बात करें तो यहाँ पर भी हमें तेजी देखने को मिली, 24,229 का स्तर देख लिया हमने, 0.088% की तेजी थी, मामूली सी तेजी थी लेकिन फिर भी तेजी देखने को मिली, ग्रीन जरूर था। तो जिस तरह से jp power में तेजी बनी उतनी तेजी निफ्टी एनर्जी में नहीं थी। jaiprakash power ventures की बात करें तो ओपन हुआ 6.70 पर और इसका लो बना 6.70 का, हाई है 7 का, सीधा अपर सर्किट लगा 7 पे और स्टॉक फिर से 7 पे आ चुका है, ये इसके लिए अच्छी बात है। 2.4552 वीक का लो है, point one five fifty two का हाई है, फिलहाल स्टॉक सेवन रुपीज़ पे, तो ऊपर के लेवल से काफ़ी करेक्ट हो चुका है। बहुत लोगों को चिंता होती है कि jaiprakash power इतना क्यों गिर गया। तो फ्रेंड्स आपको ये ध्यान रखना है कि सेंसेक्स भी ऊपरी लेवल से करीब नौ से दस हज़ार पॉइंट गिर चुका है। तो ऐसे में हर स्टॉक में गिरावट होती है, तो आपको कोई चिंता की बात नहीं। लोग कहते हैं सर आपने जो भी हमको स्टॉक सजेस्ट किया वो तो सारे लॉस में चले गए। तो एक समय उसमें बहुत अच्छी तेजी भी बनी थी, ये सब स्टॉक बहुत तेजी से भागे गए, तीन गुना चार गुना रिटर्न आपको दे चुके थे। अब उसमें मैंने लगातार कहा था कि आप प्रॉफिट बुक कर लो, नहीं किया कई लोगों ने। अब पोर्टफोलियो में है स्टॉक तो थोड़ा लॉस तो दिखेगा, लेकिन आप लॉन्ग टर्म के लिए बने रहे, ये फिर से स्टॉक दौड़ने वाले, जल्द ही वो समय आएगा जब स्टॉक फिर से रॉकेट की गति से दौड़ेंगे। बीएसई की बात करें तो आज one crore eighty eight lakh fifty nine thousand का वॉल्यूम सामने eighty three lakh thirty four thousand की डिलीवरी उठाएगी। डिलीवरी का percentage forty four point one nine percent है। बात अगर एनएससी की करें तो four crore forty five lakh thirty thousand का वॉल्यूम हुआ सामने one crore thirty lakh eleven thousand की डिलीवरी उठाएगी। डिलीवरी का percentage twenty nine point two two percent है। दोनों एक्सचेंज में अच्छा खासा काम का जो सर्किट के बावजूद। वॉल्यूम को एनालिस करें तो पिछले एक महीने पहले इसका नाइन करोड़ का वॉल्यूम था, वन वीक पहले सिक्स करोड़ का वॉल्यूम हुआ था, कल इसका फाइव करोड़ का वॉल्यूम होता, आज सिक्स करोड़ का वॉल्यूम है। तो अच्छे वॉल्यूम के साथ में काम हो रहा है, जबकि सर्किट भी लगा। यहाँ पे काफ़ी बड़ी बड़ी अच्छी खरीदारी भी हुई है, उसको एक बार डिस्कस कर लेते हैं। तो फ्रेंड्स सुबह जैसे कि देखें तो दस बजकर एक मिनट पर सेवन की प्राइस से यहाँ पे twenty four lakh ten thousand share की एक बड़ी डील हुई। फिर वापस दस बजकर एक मिनट पर ही सिक्स पॉइंट नाइन फाइव की प्राइस से करीब थर्टी फाइव लाख शेयरों की एक बड़ी डील हुई। फिर दस बजकर दो मिनट पर सेवन की प्राइस से thirty eight lakh seven thousand शेयरों की एक और बड़ी डील हुई। फिर उसके बाद में दस बजकर चार मिनट पर सेवन की प्राइस से twenty five lakh sixty thousand शेयरों की एक और बड़ी डील हुई। उसके बाद फिर दस बजकर आठ मिनट पर करीब ten lakh thirty one thousand शेयरों की एक बड़ी डील हुई। उसके बाद में फिर दस बजकर बीस मिनट पर ten lakh eighty nine thousand शेयरों की एक और बड़ी डील हुई। फिर दोस्तों दो बजकर इक्कीस मिनट पर करीब twenty lakh fifty three thousand शेयरों की एक बड़ी डील हुई और फिर दो बजकर उनचालीस मिनट पर ten lakh ninety six thousand शेयरों की एक बड़ी डील हुई। तो बड़े फंड हाउस ने काफ़ी अच्छी खरीदारी की है और ये इशारा है कि ये स्टॉक तेज़ी से भागेगा। तो आपको ये ध्यान रखना है कि बड़े फंड हाउस काफ़ी ज़्यादा एंट्री कर रहे हैं इसके अंदर, jp power के अंदर। उसके पीछे वजह है कि उन्होंने क्वार्टर थ्री का जो रिजल्ट पेश किया है उसमें बहुत ही शानदार प्रॉफिट दिखाया है और दूसरी तरफ रेटिंग एजेंसी ने इसकी रेटिंग को अपग्रेड किया है। तो ये जो सवाल है कि jp power बहुत ज़्यादा लॉस में जाने वाली कंपनी है, डूब जाएगी, तो ये बातें यहाँ पे खारिज हो जाती है जब रेटिंग एजेंसी इसकी रेटिंग को बढ़ाती है। एक बड़ी अपडेट निकल कर आई है, ग्लोबल प्राइस जो कोल की है वो बहुत तेज़ी से बढ़ते हुए रिकॉर्ड हाई पे पहुंच चुकी है। तो ऐसे में जो इंपोर्ट किया जाएगा कोयला इंडिया में, उसकी जो प्राइस होगी वो बढ़ के आएगी, यानी कॉस्ट बढ़ने वाली है कंपनियों की। तो थर्मल पावर प्लांट के लिए फिलहाल ये सबसे बड़ी तकलीफ वाली समय आ चुकी है, उनको प्राइस बढ़ानी पड़ेगी। लेकिन वैसे बिजली महंगी होगी, ये सारा का सारा जो भार है इसका वो आम उपभोक्ता के ऊपर आने वाला है, यानी हमारे ऊपर आने वाला है, क्योंकि थर्मल पावर प्लांट में अगर बिजली महंगी बनेगी तो फिर वो महंगी बेचेंगे और हमारे बिल में वो ऐड होके आएगा, तो कंपनियों को कोई फ़र्क पड़ने वाला नहीं है। वो कोयला इंपोर्ट महंगा करेंगे तो जो है बिजली प्रोडक्शन होगी वो महंगी होगी। लेकिन ओवरऑल रसिया यूक्रेन का जो विवाद है वो सारी चीज़ों को महंगा कर रहा है। और सबसे बड़ी बात यह है कि जो एक्सपोर्ट का बिजनेस है उसमें 20% जो शेयर है वो रसिया का है कोल के बिजनेस में। तो थर्मल पावर प्लांट को जितना कोयला जाता है उसमें 20% रसिया देता है और इस समय रसिया से कोई भी कोल नहीं खरीद रहा है और इस वजह से कोल की डिमांड बढ़ चुकी है और ये हाई पे आ चुकी है, रिकॉर्ड हाई पे। तो ऐसे में आने वाले समय में देखना होगा कि जैसे ही रसिया यूक्रेन का सारा विवाद शांत हो जाता है, युद्ध बंद हो जाता है, तब तो पॉजिटिव माहौल बन जाएगा, वरना फिर बहुत ज़्यादा तकलीफ होने वाली है। हो सकता है कि कोल की शॉर्टेज भी हो जाए। फ्रेंड्स, वैसे सबसे बड़ी बात यह है कि यहाँ काफ़ी समय से हम देखें कि कोल की शॉर्टेज के जेपी को कभी प्रॉब्लम नहीं हुई। ये बहुत पुरानी कंपनी आपको पता होगा, इनके पास बहुत सारे सोर्सेज है जिसकी वजह से इनको आराम से आसानी से कोयला उपलब्ध हो जाता है। इंडिया में भी ऑलरेडी कोल प्रोडक्शन काफ़ी ज़्यादा हो रहा है, सीआईएल बहुत ज़्यादा कोयला प्रोड्यूस कर रही है और लगातार उनकी बढ़ रही है, जो प्रोडक्शन की गति बढ़ रही है। तो ऐसे में चिंता की कोई बात नहीं, इंडिया से ही हमारी काफ़ी ज़्यादा कोल की प्रॉब्लम सॉल्व हो जाती है। यहाँ पे आपको देखने को ये सबसे बड़ी ज़रूरी बात है कि 27 मार्च 2021 को उन्होंने क्रिसिल ने इनकी जो रेटिंग थी उसको ट्रिपल बी माइनस स्टेबल करके दिया था पहले 27 मार्च 2021 को। अब वो रेटिंग को बढ़ा दिया इन्होंने, जो अब लेटेस्ट रेटिंग निकल कर आई है, जो स्टेबल रेटिंग थी उसको ट्रिपल बी पॉजिटिव कर दिया है। तो लगातार क्रिसिल ने इसकी रेटिंग को बढ़ाया, वो इसलिए बढ़ाया क्योंकि कंपनी अपने लेंडर्स के कर्ज को चुका पाएगी, ये बात उनको समझ में आ रही है। और पिछली बार हमने डिस्कस भी किया था कि कौन सी कौन सी बैंक का कितना कर्जा जेपी के ऊपर है, लेकिन वो कर्जा जेपी चुका पाएगी ये बात क्लियरली समझ में आ रही है और इसीलिए इसकी प्राइस भी बढ़ेगी और इसमें आपको इन्वेस्टमेंट भी करना चाहिए क्योंकि 2030 तक कोल डिमांड पीक पे होगी, तो ऐसे में कोल थर्मल पावर प्लांट की कंपनियों का भविष्य उज्जवल है। कम्युनिटी सेंटीमेंट स्टॉक के साथ फिलहाल बना हुआ है, 54% बाय की कॉल है, 25% सेल की कॉल है, 21% होल्ड की कॉल है। तो ये आप देख लो कि 100 में से 75% लोग अभी भी इसको लेना पसंद कर रहे हैं। एक बार इसके पिवट लेवल को चेक कर लीजिए, तो यहाँ से अगर गिरावट हो जाती है तो 6.70 पर फर्स्ट सपोर्ट है, ये टूट गया तो 6.40 का प्राइस देखने को मिलेगा। जो तीसरा सपोर्ट निकल के आ रहा है वो सिक्स रुपीज़ का, तो भयंकर बाजार में गिरावट होगी तो ये छः तक आ सकता है, ये आपको ध्यान रखना है। लेकिन माहौल पॉजिटिव बनेगा तो 7.40 का फर्स्ट टारगेट है, इसको ब्रेक किया तो 7.80 का प्राइस देखने को मिलेगा और यहाँ तक अगर पहुंच गया तो फिर 7.80 का तीसरा हमारा टारगेट, तो जल्द ही आठ को पार कर सकता है। तो ऐसे में आपको निवेश करना चाहिए जो अगर आप पहले से प्रॉफिट बुक करके बैठे हुए हैं। लेकिन एक बात का ध्यान रखें, मैंने आपको निगेटिव रीजन भी बताया, बाजार में बहुत सारे निगेटिव रीजन है जिसकी वजह से बाजार में अभी भी गिरावट हो सकती है। तो ऐसे में बहुत ही लिमिटेड मात्रा में निवेश करें, क्योंकि अगर गिरावट होती है तो फिर निचले लेवल से आप खरीदारी करके अपने एवरेज को नीचे ला सकते हैं। तो दाव लगाए, लेकिन थोड़ा थोड़ा करके लगाए। लेकिन फ्रेंड, कोई भी इन्वेस्टमेंट करने से पहले अपने फाइनेंस एडवाइजर से एडवाइस ले ले या अपना खुद का रिसर्च करें, क्योंकि मैंने वीडियो आपके एजुकेशनल पर्पज के लिए ही बनाया। वीडियो पसंद आए तो लाइक शेयर जरूर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। Thank you friend.